Good morning. यह डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, सात मिनट तक बोला जाएगा, पाँच सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। रेडी, स्टार्ट। एक बार फिर प्रधानमंत्री ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से फ़ोन पर बात कर यूक्रेन युद्ध को समाप्त करने की अपील की। उन्होंने कहा कि बातचीत और कूटनीति के ज़रिए इस मामले का हल निकालने की कोशिश की जानी चाहिए। इस बार भी पुतिन ने प्रधानमंत्री की सलाह को गंभीरता से सुना, मगर यूक्रेन पर आरोप लगाया कि वह बातचीत और कूटनीति से साफ़ इनकार करता है। पहले भी प्रधानमंत्री ने फ़ोन पर बात करके इस मामले को सुलझाने की अपील की थी। शंघाई सहयोग संगठन के शिखर सम्मेलन में आमने-सामने मिलकर उन्होंने पुतिन को जंग खत्म करने की सलाह दी थी। तब पुतिन ने कहा था कि वे उनकी बातों पर अमल करेंगे, मगर वापस लौटते ही उन्होंने यूक्रेन पर हमले तेज कर दिए थे। दरअसल दुनिया के तमाम देश भारत की तरफ़ नज़रें लगाए हुए हैं कि अगर वह मध्यस्थता करे तो रूस-यूक्रेन युद्ध रुक सकता है। इस सिलसिले में प्रधानमंत्री ने यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से भी बातचीत की थी। उन्होंने भी सकारात्मक रुख दिखाया था, मगर करीब सवा साल से चलते इस युद्ध में दोनों देश वैश्विक गुटबंदियों में कुछ इस तरह उलझ गए हैं कि उन्हें इससे बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल पा रहा। रूस चाहता है कि यूक्रेन नाटो की सदस्यता न ले, मगर यूक्रेन अपने हित नाटो के साथ रहने में ही सुरक्षित मान रहा है।
नाटो से जुड़े पश्चिमी देश यूक्रेन के समर्थन में हैं, जबकि रूस को वे देश बिल्कुल नहीं सुहाते। रूस को चीन का समर्थन हासिल है, जो अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, ब्रिटेन के वर्चस्व को चुनौती देता रहता है। इस तरह रूस यूक्रेन युद्ध में दुनिया को दो ध्रुवों में बट गई है। मगर इस संघर्ष में कोई भी देश खुलकर इसलिए मैदान में नहीं उतरना चाहता कि महायुद्ध की विभीषिका एक बार फिर दुनिया पर टूटेगी। इस युद्ध के चलते पहले ही विश्व आपूर्ति श्रृंखला बाधित हुई है। महंगाई पर काबू पाना बहुत सारे देशों के लिए मुश्किल बना हुआ है। ऐसे में हर कोई चाहता है कि किसी भी तरह यह युद्ध रुके। भारत के रूस और यूक्रेन दोनों से बेहतर संबंध हैं और अमेरिका, ब्रिटेन से भी। इसलिए खासकर पश्चिमी देश चाहते हैं कि भारत इसमें मध्यस्थता करे। इस वक्त भारत समूह बीस की अध्यक्षता कर रहा है, इसलिए भी उसका इस समूह के देशों पर दबाव बनाकर युद्ध को विराम देने का दायित्व बढ़ गया है। पुतिन अब अपने ही देश में घिरते नजर आने लगे हैं। वेगनर समूह की बगावत ने उनकी रणनीति को कमजोर किया है। ऐसे में लग रहा है कि अगर रूस पर दबाव बनाया जाए तो वह अपने कदम वापस खींचने और बातचीत की मेज पर आने को तैयार हो सकता है। मगर रूस के रुख में अभी लचीलापन नजर नहीं आ रहा। वेगनर को शांत करने करने में उसने कामयाबी हासिल कर ली है।
अब भी पुतिन यूक्रेन पर दोष मढ़ते देखे जा रहे हैं कि वही अपना अड़ियल रुख नहीं छोड़ रहा। फिर रूस ने यूक्रेन के कई इलाकों पर अपना कब्जा जमा लिया है, इसलिए भी उसे लगता है कि वह यूक्रेन को आसानी से दबा सकता है। ऐसे में रूस युद्ध के मैदान से बातचीत की मेज पर आने को आसानी से तैयार हो जाएगा, कहना मुश्किल है। प्रधानमंत्री की ताज़ा सलाह पर भी वह कितनी गंभीरता दिखाएगा, दावा नहीं किया जा सकता। स्टॉप। दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, अगर डिक्टेशन अच्छा लगे, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.